सब्सक्राइब किजे कंट्रक्शन होम चैनल को और बेल आइकाउन दबाए ताकि कंट्रक्शन रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देख सके हेलो एवरिवन सौगते आप सभी का कंट्रक्शन होम में तो आज हम देखने वाले हैं हमारे घर में याने रेसिडेंशल बिल्डिंग में जो कि स्टेरकेस होती है उसे बनाने में कितनी जगर की जरूरत होती है तो ये वीडियो बहुत ही इंपोर्टन रहने वाला है आपके लिए तो वीडियों तक देखे ताकि पूरी जानकारे मिल सके अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब करें और बेल आइकान ज़रूर दबाए ताकि इसी तरह के कंड्रक्शन रिलेटेड वीडियों हम आपके लिए लाते रहते हैं तो चलो फ्रेंड शुरू करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले हम देख लेते हैं हमारे स्टेरकेस का सेक्शन जिसमें आपको समझ में आएगा कि हमें किस तरह से स्टेरकेस अरेंज करना है जैसे कि आप देख रहें स्क्रिन पे यह है हमारा फ्लोर हाइट यहाँ पे 10 फिट आपको देख रहा है 10 फिट वो हमारा है फ्लोर टू फ्लोर हाइट यानि हमारा जो नेचे का फ्लॉर है यहासे उपर का फ्लॉर तक हमारा हाइड है 10 फिट और उसी साब से हम राईजर और त्रेड का अरेज्मेंट करना पढ़ता है राईजर यानि यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो वर्टिकल पारट है स्टेप का उसे राइजर बोलते है और हमारा जो होरिजन्टल फार्ट है हमारे स्टेप का उसे ट्रेड बोलते है हमें ट्रेड का साइज 10 इंच रखा है और राइजर का जो साइज है वो हमने 7 इंच रखा है राइजर का साइज आप 6 इंच भी रख सकते है वो आपके उपर डिपेंट उसके बाद हम देख लेते ही हमारा staircase का प्लान देख सकते ही हमने किस तरह से अरेंज डिश्व किया है है bunuआँ से आप सकते है limited प्लोर के लिए यहां पर हमने steps पे number का यहां पर हमने steps पे number दी है ताकि आपको आसानी से समझ में आए आपको याद रखना है कि यह जो आपको six feet देख रहा है यह हमारा total distance है जो कि हमारे staircase के लिए use होने वाला है यहां पर हमने three feet का arrangement किया हुआ है यहां भी देख सकते हैं हमने three feet का landing बनाया है यह हमारा landing जैसे के आप यहां से उपर आएंगे यहां पर landing पर यहां से आप जा सकते हैं first floor के लिए okay friends और आपको याद रखना है यह जो हमारा step से इसका size आपको three feet देना है three feet से कम नहीं देना है यहां पर जो भी हमने dimensions दिये है वो standard dimensions से इसका use आपने करना है इससे कम आप use करोगे तो आपको कोई भी वहां पर comfortness नहीं रहेगा और use करने में दिक्कते आ सकती हैं और यह जो आप दिख रहें यहाँ पर हमारा है total brickwork जिसको हमने add किया है हमारे dimensions में तो देख सकते हैं आप यहाँ पर total हमारा जो dimensions से stair case के लिए लगने वाला वह है 14 feet 4 inch by 7 feet 8 inch हमारा जो brickwork यानि हमारा बांध काम जो है वह हमने 10 inch का लिया हूँ है याए 10 inch का तो friends आपको समझ में होगा कि किस तरह से आपको staircase का arrange करना है आपको याद रखना है कि 14 feet 4 inch by 7 feet 8 inch इतना जग आपको लगने वाला ही है और उससे भी आपका कमी area है तो उसके लिए में आपको बताता हूँ किस तरह से आपको arrange करना है यह रहा हमारा दूसरा प्लान जिसका हमा friends देख सकते हैं आप यहाप किस तरह से हमने arrange किया जो क्या हमारे यहापी landing था इस प्लान में हमारा जो landing था यहापे वो हमने यहापे landing दिया नहीं है यहापे हमने steps arrange की है landing की जगहा कि हमें कम area में staircase बनाने में आसानी हो ओके फ्रेंड्स आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करे शेर करे चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकान दुरू दबाए ताकि इसी तरह की कंट्रक्शन रिलिटेड वीडियोज हम आपके लिए लाते रहते हैं और फ्रेंड्स आपको याद रखना है यह जो हमने डाइमेंशन बताये गए है उसी डाइमेंशन के बगेर आपको कोई भी चेंजिस नहीं करना है इसी इसमें आप चेंजिस करोगे तो आपको यूज करने में आसानी नहीं रहेगी और आपको कंपटनेस नहीं रहेगा तो फ